उच्च एवं सेशन न्यायालय स्टेनोग्राफर legal Hindi dictation, कुल शब्द आठ सौ, प्रतिलेखन संख्या सात, गति अस्सी शब्द प्रति minute. Be ready, three two one start. प्रत्यर्थी वादियों ने अन्य बातों के साथ साथ यह कथन करते हुए हकदारी और कब्जे की घोषणा के लिए एक सिविल वाद फाइल किया था कि वादपत्र की अनुसूची एक में उल्लिखित संपत्ति वादी संख्या एक और दो के पिता और वादी संख्या तीन के पति स्वर्गीय मंछर पुत्र आयतवा औरांव की स्वअर्जित संपत्ति है, जिसमें उन्हें सरगुजा बंदोबस्त द्वारा रैयती अधिकार मंजूर किए गए हैं और इसके संबंध में प्रतिवादी संख्या एक के पिता को उसके कुटुंब के भरण पोषण के लिए कृषि संबंधी कार्य के लिए अनुज्ञप्ति दी गई थी। विराम। इसके पश्चात प्रत्यर्थी संख्या एक के पिता की मृत्यु हो गई और तब प्रत्यर्थी संख्या एक ने अनुज्ञप्ति को जारी रखने का अनुरोध किया, जिसके लिए अनुज्ञात कर दिया गया था और उक्त भूमि को जब भी उसे वापस मांगा जाए वापस करने के लिए कहा गया था। तथापि इसके पश्चात प्रतिवादी संख्या एक ने राजस्व अभिलेखों में अपना नाम दर्ज करा लिया, जिसके कारण वर्तमान वाद फाइल किया गया और जिसमें प्रतिवादियों के विरुद्ध एकपक्षीय कार्यवाही की गई। विराम। वादियों ने अपने कथन के समर्थन में तीन साक्षियों अर्थात भंगली, फुलबसिया और रामचरण की परीक्षा कराई। विराम। प्रतिवादी संख्या एक ने वादपत्र में किए गए कथनों से इनकार किया और अपने हक में प्रतिकूल कब्जे का अभिवचन किया। विराम। यद्यपि विचारण न्यायालय ने अभिलेख पर के मौखिक और दस्तावेजी साक्ष्य का मूल्यांकन करने के पश्चात यह निष्कर्ष निकाला कि वाद अंतर्गत संपत्ति स्वर्गीय मंछर पुत्र आयतवा ओरांव की स्वअर्जित संपत्ति है और यह संपत्ति वादियों को उत्तराधिकार में मिली है। तथापि यह भी अभिनिर्धारित किया कि वादी प्रतिवादी संख्या एक के पिता के हक में अनुज्ञप्ति की मंजूरी को साबित करने में विफल रहे हैं और इसलिए वाद खारिज कर दिया। विराम। वादियों द्वारा अपील न्यायालय में अपील फाइल किए जाने के प्रथम अपील न्यायालय ने वाद भूमि पर वादियों के हक की पुष्टि की, तथापि यह अभिनिर्धारित किया कि अनुज्ञप्ति मौखिक हो सकती है और संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा 117 लागू होती है और यह भी अभिनिर्धारित किया कि कृषि संबंधी अनुज्ञप्ति को धारा 117 के उपबंध लागू नहीं होते हैं। प्रतिवादी संख्या एक द्वारा प्रथम अपील न्यायालय के निर्णय और डिक्री को आक्षेपित करते हुए द्वितीय अपील फाइल की गई, जिसमें विधि का सारभूत प्रश्न विचरित किया गया है। विराम। पैरा अपील खारिज करते हुए भारतीय सुखाचार अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा बावन के अधीन अनुज्ञप्ति मौखिक हो सकती है और अनुज्ञप्ति मंजूर करने के लिए किसी लिखित दस्तावेज को तैयार करने की आवश्यकता नहीं है। विराम। विचारण न्यायालय के समक्ष प्रतिवादियों के विरुद्ध एक पक्षीय कार्यवाही की गई थी। वादियों द्वारा तीन साक्षियों अर्थात भंगली, फुलबसिया और रामचरण की परीक्षा कराई गई है, जिन्होंने प्रत्यक्षतया और स्पष्टतया यह कथन किया है कि वादी संख्या एक और दो के पिता द्वारा प्रतिवादी संख्या एक के पिता के हक में अनुज्ञप्ति मंजूर की गई थी। विराम। उन्होंने वादीगण और उनके साक्षियों द्वारा अभिकथित अनुज्ञप्ति के अभिवाक का खंडन नहीं किया है। अतः इस कारण से प्रथम अपील न्यायालय का निर्णय अभिलेख पर उपलब्ध वादियों के साक्ष्य पर आधारित है। विराम। अतः प्रथम अपील न्यायालय वादियों के हक में डिक्री मंजूर करने में न्यायोचित है। विराम। यद्यपि प्रथम अपील न्यायालय ने गलत रूप से यह अभिनिर्धारित किया है कि कृषि संबंधी अनुज्ञप्ति के मामले में टीपी अधिनियम की धारा 117 के उपबंध लागू नहीं होते हैं, जैसा कि वर्तमान मामले में, तथापि यह तथ्य रह जाता है कि विचारण न्यायालय का निर्णय विधि द्वारा समर्थित नहीं है। विराम। उपयुक्त विधिक विश्लेषण को दृष्टिगत करते हुए न्यायालय को द्वितीय अपील में कोई बल प्रतीत नहीं होता है और इसलिए विधि के सारभूत प्रश्न का प्रतिवादियों के विरुद्ध और वादियों के हक में उत्तर दिया जाता है। विराम। पैरा। प्रत्यर्थी वादियों ने अन्य बातों के साथ साथ यह कथन करते हुए हकदारी और कब्जे की घोषणा के लिए एक सिविल वाद फाइल किया था कि वाद पत्र की अनुसूची एक में उल्लिखित संपत्ति वादी संख्या एक और दो के पिता और वादी संख्या तीन के पति स्वर्गीय मंछर पुत्र आयतवा ओरांव की स्वअर्जित संपत्ति है, जिसमें उन्हें सरगुजा बंदोबस्त द्वारा रैयती अधिकार मंजूर किए गए हैं और इसके संबंध में प्रतिवादी संख्या एक के पिता को उसके कुटुंब के भरण पोषण के लिए कृषि संबंधी कार्य के लिए अनुज्ञप्ति दी गई थी। विराम। इसके पश्चात प्रत्यर्थी संख्या एक के पिता की मृत्यु हो गई और तब प्रत्यर्थी संख्या एक ने अनुज्ञप्ति को जारी रखने का अनुरोध किया, जिसके लिए अनुज्ञात कर दिया गया था।
और उक्त भूमि को जब भी उसे वापस मांगा जाए वापस करने के लिए कहा गया था। तथापि इसके पश्चात प्रतिवादी संख्या एक ने राजस्व अभिलेखों में अपना नाम दर्ज करा लिया, जिसके कारण वर्तमान वाद फाइल किया गया और जिसमें प्रतिवादियों के विरुद्ध एक पक्षीय कार्यवाही की गई। विराम। वादियों ने अपने कथन के समर्थन में तीन साक्षियों अर्थात भंगली, फुलबसिया और रामचरण की परीक्षा कराई। विराम। प्रतिवादी संख्या एक ने वादपत्र में किए गए कथनों से इनकार किया और अपने हक में प्रतिकूल कब्जे का अभिवचन किया। पूर्णविराम। दोस्तों, इस Dictation की PDF आपको हमारे Telegram channel Dhanraj shorthand and computer training academy पर मिल जाएगी और इसका PDF का लिंक मैं video डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा Dictation को लिखें और video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।